मैं रेणु का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। टू के का chocolatecake स्पंज कैसे बनाते हैं, कितना inch ka tin, कितने premix लेना चाहिए, वो सारा डिटेल इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा। आप बिगनर से नए नए सीख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो मैंने यहाँ लिया है गोदरेज का premix और ये वेनिला का भी फाइव के का ऐसा ही आता है और गोदरेज का भी फाइव के का आता है, वन के का आता है, जैसे आपको चाहिए वैसे आप ले सकते हो। ये रेडीमेड premix है फ्रेंड्स, इसमें आपको कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, पूरी तरीके से रेडीमेड है। ओनली आपको लाना है और इसमें डालना है पानी और दो चम्मच ऑयल और बस गैस के ऊपर ही बेक करने वाले हैं, कोई ओटीजी या ओवन का use नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स पूरी प्रोसेस बाय प्रोसेस आपको दिखाऊंगी और मैंने आज आपको चॉकलेट का दिखा रही हूँ और मैंने वेनिला का भी दिखाया है फ्रेंड्स, सेम इसी तरीके से टू के जी का कैसे बनाते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट लिंक मैं उसका ही दे दूंगी, क्लिक करके आप ज़रूर देखिएगा, नहीं तो चैनल के पे विजिट करके आप ज़रूर देखिएगा, आपको मिल जाएगा। सेम वेनिला का फ्लेवर में भी कैसे बनाते हैं वो भी मैंने उसमें दिखाया है। तो फ्रेंड्स 240 ml के कप से मैंने लिया यहाँ टू के जी के लिए फोर कप premix. तो फ्रेंड्स आपको टू के जी के लिए लेना है फोर कप, वन के जी के लिए लेना है टू कप और हाफ के जी के लिए लेना है वन कप। तो पूरा डिटेल में इस वीडियो में आपको बता रही हूँ। और आइस केक आप बनाना चाहते हैं तो मेरी वीडियो आप देख के बना सकते हैं, चैनल पे विजिट ज़रूर करिएगा, चेकआउट ज़रूर करिएगा, आपको बहुत यूज़फुल सी वीडियो मिलेंगी। तो फ्रेंड्स इसमें ओनली आपको पानी ऐड करते हुए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए मिक्स करना है। पानी की कोई मेजरमेंट नहीं है फ्रेंड्स, पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डाल के इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा हमारा जो बैटर है वो गाढ़ा लगने लगा तो आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरीके से मिक्स करते जाना है और गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रखनी। और फ्रेंड्स इसका जो क्रीमी टेक्सचर आना चाहिए बैटर का, तो ये ठीक है और गाढ़ा है तो और मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। ये जो केक स्पंज मैं दिखा रही हूँ ये आइस केक में use किया जाता है। मैंने ढेर सारे cakes बनाए हैं सेम इसी तरीके से, आप देखे नहीं होंगे तो जाके ज़रूर देखिएगा। और ये जो स्पंज मैं बना रही हूँ जरी केक बनाने के लिए, मुझे जरी केक भी बनाना था तो उसी लिए मैंने ये स्पंज बनाया है। आपने जरी केक देखना चाहते तो चैनल पे जाके ज़रूर देखिएगा, जिसे ग्लास केक भी बोला जाता है। तो फ्रेंड्स मैंने दो चम्मच जितना डाला है यहाँ ऑयल। और फ्रेंड्स जिसकी आपके वन के जी का हो, टू कप का premix है तो वन स्पून आपको डालना है ऑयल। और मैंने यहाँ दो लिया है, मतलब जैसे आप डबल करेंगे तो डबल वैसे इसमें डालना है आपको। तो इस तरीके से मैंने ऑयल डाल के अच्छे से मिक्स किया है। बैटर हमारा ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला मैंने नहीं रखा है, आप देख सकते हो। और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से जो हमारा बैटर है वो बन के रेडी है। हम यहाँ गैस के ऊपर बेक होने के लिए रख देंगे, कोई ओटीजी या ओवन का use नहीं कर रहे हैं। आप घर बैठे बिजनेस करना चाहते हैं, केक बनाकर सीखना चाहते हैं तो इस तरीके से बना सकते हो मेरी वीडियो देख के। तो मैंने यहाँ बारह inch ka tin लिया है, जिस जिससे कि दो के जी के लिए बारह inch ka tin आता है।
तो पूरा मैंने उसमें ऑयल लगाया है, कोई मैदे का यूज़ नहीं किया। और फ्रेंड्स सारा जो बैटर है हमारा वो इस तरीके से पूरा आपको डाल लेना है और पैचुला से पूरा आपको इसमें साफ करके पूरा डाल लेना है और इसे गैस के ऊपर बेक होने के लिए रखना है। जैसे कि आपके पास कड़े हो या कुकर हो या पतीला हो, उसमें आप बेक करने के लिए रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है वो नहीं चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इक्वल किया है क्योंकि केक का स्पंज है वो डोम शेप में ना आए, तो इस तरीके से आपको इक्वल करते हुए कर लेना है। और अब मैं यहाँ एक दो बार इसे टैप करूँगी। टैप करने से क्या होता है, जो बबल्स है वो निकल जाते हैं। तो इस तरीके से टैप करने के बाद अब मैंने यहाँ इसे बेक करने के लिए रखूँगी। तो मैंने एक पतीला रखा है और पतीले में मैंने एक स्टैंड रखा है, इसमें नमक भी मैंने नहीं ऐड किया। ये तो आप नमक भी डाल सकते हो। इससे क्या होता है, पतीला जो है वो ज़्यादा ब्लैकिश नहीं होता। और हमारा जो बैटर है वो ने हमने रख दिया है 45 मिनट्स में। हमारा जो केक स्पंज है वो बेक होके रेडी हो गया है। 45 मिनट्स इसे बेक करे करा है फ्रेंड्स मैंने। और देख सकते हो मैंने दो दो बनाए हैं, बट मेरे यहाँ मेरे लड़के ने लेके गया है आधा स्पंज। और ये देखिए दोनों स्पंज रेडी है। इस तरीके के दो के जी के chocolatecake स्पंज बना के रेडी किए हैं। इससे आप आइस केक भी बना सकते हो, क्रीम से फ्रोस्टिंग कर सकते हो। क्रीम की भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है फ्रेंड्स। क्रीम कैसे बनाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे दे दूंगी मैं, आप जाके ज़रूर देखिएगा। और इसी से आप आइस केक भी बना सकते हो, मेरे चैनल पे वीडियोज़ अपलोड है, चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। और मैंने इसी से ग्लास केक बनाया है जिसे कि Jerry केक बोलते हैं। वीडियो यूजफुल लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब।